धार जिले में कई मरतपा बिजली विभाग की लापरवाहिस से निर्दोष लोगों की जान जाने का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा आज भी एक ऐसी हिरू कांपने वाली घटना ग्राम पंचायत खाच रोदा में घटी जिसमें युवक बिजली ठीक करने के दोरान उपर ही टंग गया आपको बता दे कि ग्राम खाच रोदा में हैलपर बंटी पाटीदार लाइट ठीक करने ट्रांसफर पर चड़ा था तभी काम करने के दोरान लाइट चालू कर दी गए जिसकी वज़े से उसका हाथ कट गया वैगंबी रूप से खायल हो गया जिसको इन दोर इलाज के लिए भेजा गया है जां उसकी स्थिती नाजुक बताई जा रही है इस खटना से काफी लोग गाउ में खटे हो गए और बिजली विभाग के अधिकारियों पर जम कर आक्रोशित हो रहे थे तभी कॉनवन टी आई कमल सिंग गहलोद को सूचना मिलते ही मोके पर पहुँचकर स्थिती को संभाल लिया लेकिन जब हमारे समधाता अमर बर्मा ने बिजली विभाग के अधिकारी को फोन लगाया तो उनका फोन स्विच ओफ मिला ऐसे में यह सवाल खड़ा होता है कि आखिर इतनी बड़ी खटना होने के बावजूद अधिकारी मोबाईल बंद करके सो रहे ऐसे ही लेटिस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकोन को दबाए